सो है गाइस, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है Suzlon energy limited. Suzlon energy के अंदर आपको लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास तेजी बनते नजर आई है। अगर मैं बात करूँ सुबह, तो सुबह स्टॉक ने आप देखोगे हाई लगाया ग्यारह का, लगभग स्टॉक के अंदर सात परसेंट के आसपास तेजी बनी थी। तो उसके बाद स्टॉक में करेक्शन क्यों आया भाई? आपने देखा होगा मार्केट का जो हाल हमें देखने को मिला लास्ट में जाकर एकदम से मार्केट डंप होते हुए नजर आया, जिसके चलते हमें भाई Suzlon Energy के अंदर भी गिरावट देखने को मिली है। तो Suzlon Energy में जो लास्ट में जाकर आपको छः सात परसेंट से जो गिरावट आई है ना, वो आपको समझ में आ गई है भी मार्केट की वजह से आई है और कोई ऐसा रीज़न नहीं है। उसके साथ साथ आप देखोगे भाई ऊपर के लेवल से प्रॉफिट भी बुक किया गया है। तो यहाँ पर घबराना नहीं है आपको कि स्टॉक के अंदर गिरावट हो चुकी है, आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। यहाँ पर आप देखोगे वॉल्यूम जो लगी है आज के दिन आप देखोगे लगभग तीस करोड़ बीस लाख के आसपास वॉल्यूम लगते नजर आई है, काफ़ी ज़्यादा हाई वॉल्यूम लगी है स्टॉक ने अपने बावन वीक लो से अगर मैं बात करूँ तो लगभग अस्सी परसेंट के आपको काफ़ी शानदार रिटर्न निकाल के दिए। आज का सेशन जो था वो हमारी दो हज़ार बाईस की जो साल है उसका लास्ट सेशन आज के दिन हमें देखने को मिला। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस कंपनी ने दिखाई है। प्रीवियस में आपने देखा होगा दो हज़ार बाईस में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कंपनी का रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट्स का जिक्र करें तो काफ़ी शानदार आते नजर आए हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन ग्यारह हज़ार नौ सौ ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास करोड़ के आसपास ही हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक के अंदर फिर से बुलिश मोड बन चुका है और ऊपर में स्टॉक जल्द ही अपने न्यू बाउंड वीक हाई को ब्रेक करते हुए नजर आने वाला है, जो कि बारह रुपये पंद्रह पैसे का इसने पीछे ही लगाया था। तो यहाँ से स्टॉक के अंदर जो तेज़ी है वो बनने के चांस बढ़ रहे हैं। वहीं आप देखोगे रिजल्ट्स, क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो काफ़ी शानदार रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। क्वार्टर वन क्वार्टर बेसिस पर कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिवेन्यू जनरेट किया है। आप हर क्वार्टर में देख सकते हो अभी हर क्वार्टर में रिवेन्यू के अंदर काफ़ी अच्छी हमें जो है इंक्रीजिंग देखने को मिली है। तो अब आने वाले हैं इसके क्वार्टर थ्री के नंबर। तो क्वार्टर थ्री से रिलेटेड बड़ी अपडेट आई थी, उसके ऊपर भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया था कि क्या अपडेट आती हुई नज़र आई है। वहीं आप देखोगे R S I M F I के लेवल कहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। आर एस I fifty seven पर और एम एफ आई आप देखोगे सिक्सटी फाइव पर है, दोनों के दोनों अच्छी रेंज में है। तो स्टॉक के अंदर हम जो ना भाई लॉन्ग टाइम के लिए चल सकते हैं। लॉन्ग टाइम से मेरा मतलब है अगर आप लोग यहाँ से स्टॉक को परचेज करता करते हो, ठीक है, इस लेवल से, तो आप लोगों को दो हज़ार पच्चीस तक तो होल्डिंग में चलना चाहिए। I think stock आपको फिर से जो इसका मैक्सिमम हाई है ना चार सौ रुपये, वहाँ तक जाते नज़र आ सकता है। जी हाँ, चार सौ को भी ब्रेक कर सकता है स्टॉक का जो मैक्सिमम हाई है। तो स्टॉक के अंदर I think बने रहना सबसे बेस्ट रहेगा। आप देखोगे जिस सेक्टर में कंपनी वर्क कर रही है आने वाले टाइम में सेक्टर में काफ़ी अच्छी तेज़ी बनने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे लेवल्स है कंपनी, इसके शेयर के टेक्निकल व्यू के हिसाब से हम चलें तो काफ़ी अच्छी रेंज में स्टॉक देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली रिजल्टों के साथ साथ आप देखोगे क्वार्टर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका आता है, हर क्वार्टर में एफ आई अपना स्टेक बढ़ा रही थी।
लेकिन अब की बार थोड़ा बहुत डिक्रीज किया है, बट कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में आप देखोगे दिसंबर क्वार्टर से रिलेटेड अभी इसका डाटा सामने नहीं आया है। जैसे ही दिसंबर क्वार्टर का डाटा सामने आ जाएगा वो भी हम आपको डिटेल में बताएंगे। लेकिन उसके रिलेटेड एक अपडेट आई थी आज के दिन, आप देखोगे भी ट्रेडिंग विंडो जो है क्लोज हो चुकी है, क्योंकि कंपनी अपने फाइनेंशियल रिजल्ट जारी करने वाली है दिसंबर क्वार्टर के, जो आपको देखने को मिलेंगे कब, दो जनवरी और जो ना फरवरी में, ठीक है। हर कंपनी के रिजल्ट्स आपको अब देखने को मिलने वाले हैं जनवरी और फरवरी के अंदर क्वार्टर रिजल्ट आने वाले हैं दिसंबर क्वार्टर के, क्वार्टर थ्री के नंबर। तो जैसे इसकी डेट अनाउंस हो जाएगी उसके ऊपर भी हम आपको जो डिटेल में बता देंगे। लेकिन यहाँ पर जो ट्रेडिंग विंडो वो क्लोज कर दी गई है। तो अब मेन बात आती है भाई, क्या इसके लेवल्स को लेकर आने वाले क्या इसके लेवल्स रह सकते हैं, क्या स्टॉक के अंदर फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए या फिर नहीं, इसको लेकर मैंने आपको क्लियर बता दिया। तो चलिए लेवल्स भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे आज के सेशन में स्टॉक ने ये ब्रेकआउट दिया है, बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिला इस लेवल पर, ठीक है। इस ट्रेंड को स्टॉक ने आज के दिन ब्रेक किया है। तो ऐसे में अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक के अंदर फ्रेश एंट्री लेना चाहते हो तो आपके लिए लेवल्स हम बता देते हैं। आपको एसएल लेके चलना है नीचे में दस रुपये तीस पैसे का, ठीक है, दस तीस का आपको एसएल लेना है। इसके बाद ऊपर में आप देखोगे भी बाइंग का जो लेवल बन रहा है, यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक के अंदर इस लेवल पर आप बाइंग कर सकते हो, अच्छी बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन रही है, लेकिन थोड़ा रिस्की रहेगा भाई शॉर्ट टर्म वालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप इसको परचेज करना चाहो तो परचेज कर सकते हो। हैमर बनते नजर आए लास्ट में आप देखोगे भाई अच्छी बात है। तो यहाँ से स्टॉक के अंदर जो है ना तेजी के संकेत बढ़ रही हैं। तो यहाँ से स्टॉक आपको एक बड़ा ब्रेकआउट देते हुए नजर आया है। आज के दिन आप देखोगे यहाँ पर इस ट्रेंड को ब्रेक किया है स्टॉक ने। तो यहाँ पर आपको ये वाला इसका एसएल लेना है दस तीस का। ऊपर में रेजिस्टेंस की बात करें तो दस रुपये नब्बे पैसे का इसका रेजिस्टेंस बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से स्टॉक के अंदर एंट्री लेना आई थिंक आप शॉर्ट टर्म वालों के लिए जो लेवल है वो मैंने आपको बता दिया है। लॉन्ग टर्म वालों के लिए भी सीधा सा फंडा है, आप लोग जो ना एंट्री ले सकते हो। नीचे में आपको भाई देखो स्टॉक अगर गिरावट में देखने को मिले तो नीचे के लेवल से उठाते रहिए, और ऊपर के लेवल में अगर बात करें तो स्टॉक अपना न्यू बावन वीक हाई क्रिएट करते नजर आएगा। और यहाँ पर अगर बात करें इसके टारगेट्स को लेकर तो यहाँ पर आप देखोगे भाई अच्छा बाइंग का लेवल जो बन रहा है वो मैंने आपको बता दिया है। दस तीस को, दस चालीस को जो दस नब्बे को ब्रेक करता है तो ऊपर में ग्यारह सत्तर के लेवल स्टॉक आपको दिखा सकता है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर होंगे स्टॉक को लेकर। अगर फिर भी कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। And thank you for watching the video.